जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कैसा रहेगा धनु राशि का साल 2023। साल 2023 धनु राशि के जीवन में कौन से बड़े बदलाव लाने वाला है, कैसा रहेगा साल 2023 में धनु राशि का स्वास्थ्य, कैसी रहेगी शिक्षा, लव लाइफ, वैवाहिक जीवन, नौकरी और व्यवसाय, कौन से हैं वो उपाय जो आपको साल 2023 में ज़रूर करने चाहिए। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर ज़रूर क्लिक करें। सबसे पहले हम जानेंगे बड़े ग्रह जो पूरे वर्ष एक ही भाव में गोचर करते हैं, जैसे शनि, गुरु, राहु और केतु। उसके बाद जानेंगे मासिक राशिफल। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। 17 जनवरी को शनि आपके सेकंड हाउस से निकलकर थर्ड हाउस में गोचर करेंगे और 17 जनवरी को शनि राशि शनि की साढ़े साती धनु राशि पर समाप्त हो जाएगी। धनु राशि वालों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी है ये, उनके जीवन में अब तक जो भी परेशानियां चल रही थी वो सब समाप्त हो जाएंगी। अब तक जो भी परेशानी धन से संबंधित चल रही थी, धन की हानि हो रही थी, परिवार में रिलेशन खराब हो रहे थे, इन्वेस्टमेंट करी पर नुकसान हो रहा था, लोन लेने की स्थिति आ गई थी, लोन लेने के बाद लोन आप उतार नहीं पा रहे थे, उन सब से छुटकारा आपको साल 2023 में मिलेगा। 17 जनवरी से आपके कैरियर में आपको तरक्की भी मिलेगी। जिनके पास नौकरी नहीं थी उनके नौकरी के योग बनेंगे, जो नौकरी कर रहे हैं उनके नौकरी में प्रमोशन के योग हैं और व्यापारियों को व्यवसाय में लाभ के योग हैं। वहीं गुरु बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव से निकलकर 21 अप्रैल 2023 को आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे। ऐसे में 21 अप्रैल से जिनके पास संतान नहीं है संतान प्राप्ति योग बनेंगे, जिनके पास संतान है उनको संतान की तरफ से खुशखबरी मिलेगी। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनको लव लाइफ में अब तक जो भी परेशानियां चल रही थी वो दूर होंगी, लव लाइफ उनकी अच्छी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए भी बहुत अच्छा समय रहेगा, पढ़ाई पर पूरा फोकस करेंगे, मन लगाकर पढ़ाई करेंगे और जो एक्स्ट्रा स्टडीज़ कर रहे हैं C A, C S, I S, I P S या गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है। 21 अप्रैल के बाद से आपके कैरियर में ग्रोथ बहुत अच्छी रहेगी। और साथ ही साथ व्यापारी वर्ग जो व्यापार कर रहे हैं उनके साथ साथ कोई अन्य व्यापार भी शुरू करेंगे।
धर्म कर्म के कार्यों में रुचि बढ़ेगी, साथ साथ धार्मिक यात्राएं भी होंगी। इसके साथ राहु 30 अक्टूबर को आपके पंचम भाव से निकलकर चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे। ऐसे में आपको अपनी माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। यदि आप कोई प्रॉपर्टी लेने की सोच रहे हैं या किसी भी प्रकार की कोई इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो आप अपनी जन्मपत्री का विश्लेषण ज़रूर कराएं। यदि आपकी जन्मपत्री के अनुसार अच्छे योग बन रहे हैं तभी प्रॉपर्टी लीजिएगा और तभी इन्वेस्ट करना भी अच्छा रहेगा। केतु आपके टेंथ हाउस में इकतीस अक्टूबर से गोचर करेंगे, तो ऐसे में आपके कार्य क्षेत्र में आपको बहुत संभल कर रहना होगा, क्योंकि आपकी पीठ पीछे पॉलिटिक्स हो रही है, तो आपको बहुत सतर्क रहना होगा। आइए अब जानते हैं मासिक राशिफल। जनवरी फरवरी के महीने में जो स्टूडेंट्स हैं उनका पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, पढ़ाई को लेकर उनका मन डाइवर्ट रहेगा। साथ ही साथ जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनकी रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आएंगी, मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट होगी, थोड़ा सा रिलेशनशिप को लेकर संभल कर रहना होगा। जनवरी फरवरी के महीना आपके कैरियर के लिए अच्छा है, विशेष तौर पर जो लोग मार्केटिंग लाइन में हैं या पॉलिटिकल लाइन में हैं। मार्च और अप्रैल के महीने में आप पढ़ाई मन लगाकर करेंगे। मार्च अप्रैल का महीना स्टडीज़ को लेकर अच्छा हो जाएगा और जो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम चल रही थी जनवरी फरवरी के महीने में वो मार्च में ठीक हो जाएगी। लव लाइफ आपकी अच्छी रहेगी। मार्च के महीने में आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना होगा। आपको एलर्जी, स्टमक इन्फेक्शन या पेट दर्द से रिलेटेड समस्या उत्पन्न हो सकती है। मार्च और अप्रैल के महीने में आप जिनको जॉब नहीं थी उनकी जॉब के योग बन रहे हैं। मई और जून जुलाई के महीने में जॉब को लेकर अच्छे योग हैं। जिनके पास जॉब नहीं थी उनको अपने मन मुताबिक जॉब मिलेगी। जो लोग ये सोच रहे थे कि मुझे मेरी मर्जी की जॉब चाहिए, ऐसी कोई भी जॉब मुझे ज्वाइन नहीं करनी है, तो मनचाही जॉब के योग बन रहे हैं। जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है मई, जून और जुलाई का महीना। अगस्त, सितंबर और अक्टूबर के महीने में जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके प्रमोशन के योग बन रहे हैं। जो व्यवसाय कर रहे हैं उनको उनके व्यवसाय में लाभ के योग बन रहे हैं। जो विदेश जाना चाहते हैं उनकी बहुत अच्छे हैं विदेश योग। किसी भी कारणवश जा, जाने की सोच रहे हैं तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर का महीना अच्छा है। जो लोग गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं या ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब में हैं तो उनके लिए भी अगस्त, सितंबर और अक्टूबर का महीना अच्छा है। किसी भी कार्य को करते समय जल्दबाजी में डिसीज़न ना लें, डिसीज़न हमेशा सोच समझ कर ही लें।
अगस्त, सितंबर, अक्टूबर के महीने में आपके घर में शुभ मांगलिक कार्य होने के भी योग बन रहे हैं। नवंबर, दिसंबर के महीने में आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा। विशेष तौर पे बाहर का खाना पीना अवॉइड करना होगा। नवंबर, दिसंबर के महीने में मांगलिक कार्य के योग बन रहे हैं, यात्राओं के भी योग बन रहे हैं। धनु राशि वाले जो बहुत समय से फॉरेन जाने की सोच रहे थे, चाहे वो स्टूडेंट्स हो जो पढ़ने के लिए जाना चाहते थे या जॉब के लिए जाना चाहते थे या व्यापारी वर्ग अपने बिजनेस के लिए जाना चाहते थे या विदेश से आप कोई इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का कार्य करने की सोच रहे थे, तो नवंबर दिसंबर का महीना अच्छा है। कौन से हैं वो उपाय जो साल 2023 में ज़रूर करने चाहिए? तो आपको रोज़ गाय को रोटी पर घी, कच्ची हल्दी, गुड़ और चने की दाल रखकर रोज़ खिलानी है। रोज़ आपको मंदिर जाना है और गणेश जी के आगे दुर्वा अर्पित करनी है। करिए ये उपाय, धनु राशि का जीवन सदैव के लिए खुशहाल रहेगा। तो मित्रों, यह थी कि धनु राशि का कैसा रहेगा साल 2023। हमारा कल का वीडियो होगा मकर राशि का कैसा रहेगा साल 2023। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए लाभकारी साबित होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।